हमारी ये दुनिया बहुत खूबसूरत है, है ना? चाहे यहाँ के वातावरण की बात करें या इस धरती पर पनप रहे जीवन की, सब कुछ लाजवाब है। साइंटिस्ट कहते हैं कि हमारी इस धरती पे सत्तासी हज़ार प्रजातियाँ हैं, जिसमें से हम पंद्रह परसेंट को खोज पाए हैं। पर एक वक्त ऐसा भी था जहाँ पे पृथ्वी नरक से भी बदतर थी और यहाँ पे जीवन के कोई आसार नहीं थे। पर इसके बाद कुछ ऐसी घटनाएं हुई जिसके चलते आपका, मेरा, हम सबका फॉर्मेशन पॉसिबल हो पाया। आज से करीब चार पॉइंट पाँच बिलियन ईयर्स पहले antariksh में कहीं खोलते हुए लावा से भरा एक प्लेनेट जो एक तारे के चक्कर लगा रहा है। इसकी सतह पिघले हुए लावा से बन रखी थी। यहाँ पे जीवन तो दूर दूर तक मौजूद नहीं था और हर जगह ज्वालामुखी फट रहे थे। लगातार एस्टेरॉइड्स की बारिश हो रही थी और इसी बीच में एक प्लैनेट जो हमारी अर्थ की एक चौथाई जितना बड़ा है वो हमारे अर्थ से आकर टकरा जाता है। दोनों प्लैनेट्स के टकराव के कारण इनके पार्टिकल्स वहीं पे बिखर जाते हैं और ग्रेविटी के चलते दोनों अपने अपने सर्कल कंप्लीट करते हैं और इस तरह से मिलता है हमें हमारा मून यानी कि चांद। पर पृथ्वी पे जीवन के लिए ये सब काफ़ी नहीं था, अभी तो बहुत कुछ होना बाकी था। हालांकि इसका टेम्परेचर पहले से काफ़ी कम आ चुका था, लेकिन असली चीज़ तो अब स्टार्ट होने वाली थी। आज से करीब तीन पॉइंट नौ बिलियन ईयर्स पहले एक बार फिर पृथ्वी पे एस्टेरॉइड्स की बारिश हुई और इस बार एस्टेरॉइड्स अकेले नहीं आए थे, साथ में मीटियोर्स भी थे। लेकिन इन मीटियोर्स में भी कुछ खास था। ये मीटियोर्स अपने साथ लाए थे इस धरती पे जीवन की नींव, और वो थे आइस क्रिस्टल्स। और इन्हीं आइस क्रिस्टल्स की वजह से हमारी पृथ्वी पर समुद्र का निर्माण होता है और नाइट्रोजन गैस का भी। अब समुद्र का पानी पूरी पृथ्वी पर फैल चुका था, लेकिन इसमें जीवन के लिए अभी भी अनुकूल वातावरण नहीं था। पर यह समय भी ज़्यादा वक्त के लिए नहीं रहा। आज से करीब तीन पॉइंट आठ बिलियन ईयर्स पहले एक बार फिर पृथ्वी को मीटियोर्स की हैवी बॉम्बार्डमेंट का सामना करना पड़ा, लेकिन इस बार इसमें और भी कुछ था। ये अपने साथ लेके आए थे मिनरल्स, जो समुद्र की गहराइयों में जाके कुछ अनोखा करने वाले थे। समुद्र के अंदर के एक्टिव वोल्केनोस और इन मिनरल्स के कॉम्बिनेशन से कुछ ऐसा हुआ जो किसी चमत्कार से कम नहीं था, क्योंकि यहाँ पे जन्म होता है सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म, यानी एक कोशिकाएं जीवों का। और ये दुनिया की सबसे बड़ी मिस्ट्रीज़ में से एक है कि ऐसा हुआ कैसे। ये एक बैक्टीरियाज थे और इन्होंने दिन रात करके अपनी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ा ली कि पूरे समुद्र में इनके सिवा और कुछ था ही नहीं। एक टाइम ऐसा आया जब ये आपस में एक दूसरे से चिपक कर इस तरह के स्टोन्स में बदल गए और इन्हें हम कहते हैं स्ट्रोमेटोलाइट्स। ये बैक्टीरिया सूरज की रोशनी को अपने भोजन के रूप में बदल देते थे और इस प्रोसेस को हम कहते हैं फोटोसिंथेसिस।
इन बैक्टीरियाज ने इस पृथ्वी को और भी कुछ दिया जो कि यहाँ पे जीवन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, और उसका नाम है ऑक्सीजन। लगभग दो अरब साल तक पूरी तरह से इस धरती पे ऑक्सीजन फैल चुका था, पर यह धरती अभी भी बेजान थी क्योंकि इसमें कोई भी इंटेंस लाइफ ने अभी तक जन्म लिया ही नहीं। आज से करीब पचहत्तर करोड़ ईयर्स पहले पृथ्वी पे हालात दोबारा से बदल रहे थे। टेक्टोनिक प्लेट्स हिलने के कारण धरती के नीचे का सारा लावा ऊपर आ गया। खोलते हुए लावा से भरी इस पृथ्वी पे क्लाइमेट में जहाँ भी कार्बन डाइऑक्साइड था वो एसिड रेन के रूप में धरती पे बरसने लगा, जिसके चलते कार्बन डाइऑक्साइड का भारी नुकसान हुआ और सूरज की गर्मी पृथ्वी झेल नहीं सकी। इसी के साथ पहले आइस एज की शुरुआत होती है।